हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जय माता दी। आप सभी लोगों को शारदीय नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएँ। माता रानी की कृपा सदा आप सभी लोगों पर बनी रहे। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अपने घर में सकुशल होंगे। हम लोग भी बहुत बढ़िया हैं। स्वागत है आप सभी लोगों का आज के व्लॉग में। ये दो दिन का व्लॉग है, Navratri से एक दिन पहले का टाइम है अभी ये। तो अभी यहाँ पर मैं सुबह सुबह बना रही हूँ दक्ष के लिए टिफ़िन, भिंडी की सब्जी बना रही हूँ और स्कूलों की छुट्टी है बट प्रैक्टिस के लिए ना दक्ष को जाना है तो मैंने प्रॉपर लंच बना दिया था। भिंडी की सब्जी का जो है मैंने टिफ़िन में रख के ढक्कन नहीं लगाया था, थोड़ा सा ठंडी हो जाएगी फिर रखूँगी करके, वरना भाप बन जाती है इसमें। तो यहाँ पर मैंने बनाई थी रोटी और भिंडी की सब्जी। दक्ष हो गया था रेडी और आज ये जा रहा था आठ बजे घर से और दिन हाँ, सात बजे चले जाता है, तो आज थोड़ा सा लेट है तो जा रहा है आठ बजे। अभी बस आ जाएगी इसकी, मतलब आठ पाँच या ऐसी आठ दस हो रहा है तो पाँच दस मिनट में जो है ना बस भी आ जाएगी। तो इसकी सारी तैयारी हो गई है और ये तो इतना खुश होता है, जिस दिन छुट्टी के दिन स्कूल जाना होता है ना उस दिन कुछ ज़्यादा ही खुश होता है। रेगुलर टाइम से ना, रेगुलर दिन से छुट्टी वाले दिन ज़्यादा इसको अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखो ये निकल गया है बिल्कुल रेडी होके अपना जाने के लिए। और मैं आ गई थी ऊपर छत में, मैंने मंदिर की जो कल फूलों की मालाएँ निकाली थी, चुनरी वगैरह जितना भी सब मैंने निकाला था सब कुछ मैंने यहाँ पर धो दिया है। और ये मंदिर का जो आसन है इसको भी मैंने धो दिया है और यहाँ पर रख दिया है सुखाने के लिए। और ये वाले आसन छोटे छोटे भगवान जी के बहुत सुंदर लगते हैं मुझे, लेकिन काफ़ी पुराने हो गए हैं ये अब। और देखो मैंने ना पूरे मंदिर की धुलाई कर दी थी। यहाँ पर आपको बाल्टी, स्क्रब और क्या कहते हैं विम सब कुछ दिख रहा होगा। पूरे मंदिर को घिस घिस के जूने से मैंने धोया था। साफ लग रहा है या नहीं लग रहा है आप लोग बताना। बाकी मैं अभी और पोछा लगाऊंगी और कल भी मैं सुबह गंगा जल वगैरह वो सब डालूंगी और पोछा भी लगाऊंगी सारी चीज़ें। तो पहले से थोड़ा सा करके रख दो ना तो थोड़ा बहुत ईजी रहता है। ये वाली लाइट की माला मेरी जल नहीं रही है, इसको मैंने बहुत कोशिश करी बट ये ना हल्की सी जल रही थी, पूरी तरीके से जल ही नहीं रही थी। और यहाँ पर देखो मेरे हाल कैसे हो गए हैं। मैंने नहा तो लिया था लेकिन मेरी बैंड बजी हुई है बहुत ज़्यादा। इतना काम मतलब ना मुझे पूरे तीन घंटे लगे हैं मंदिर साफ़ करने में। दक्ष के जाने के बाद से मैं सिर्फ मंदिर ही साफ़ कर रही हूँ। अभी भगवान जी की मूर्तियाँ, बर्तन वगैरह सब कुछ धोने हैं, फिर उनको कल सुबह गंगा जल से स्नान भी कराना है, बहुत सारी चीज़ें। और इस बार ना मैं दुर्गा माता की एक बहुत अच्छी सी मूर्ति लेके आई हूँ नई। आ, मेरे पास जो है ना फ़ोटो थी, उनकी प्रतिमा नहीं थी तो मैं वो भी लेके आ गई। फ़िलहाल दोपहर हो गई थी तो मैंने सोचा भिंडी की सब्जी के साथ ही जो है ना पराठे खा ले जाए। और पता नहीं क्यों मुझे काफ़ी दिनों से ना भूख ही नहीं लग रही है। मेरे साथ क्या हो रहा है मुझे नहीं समझ में आ रहा। तीन चार पाँच छः दिन या एक हफ़्ता शायद हो गया है कि मुझे ना कुछ भी खाने का मन नहीं कर रहा। दाल चावल रोटी सब्जी बाहर का खाना कुछ भी नहीं। मैं जो भी खा रही हूँ ज़बरदस्ती मतलब बुझे मन से खा रही हूँ। पता नहीं क्यों मैं चाह रही हूँ कि मैं खाऊं करके, बट ना मुझसे आ, मेरे अंदर से जाग ही नहीं रहा, भूख नहीं लग रही। कभी होता है बॉडी साथ नहीं देती है या मन आ, मन तो वैसे ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, बट पता नहीं क्यों नहीं हो रहा है।
तो अभी यहाँ पर देखो दक्ष आ गया स्कूल से और ना मैं शाम को चली गई थी छत में, जहाँ पर ना इतने सारे गुड़हल के फूल एक साथ खिले हुए थे। ये मुझे गुड़हल का फूल ना मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, पता नहीं क्यों मुझे गुड़हल और गुलाब बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं चाहती हूँ मेरे पास अलग अलग वैरायटी के गुड़हल हो, बट अभी तो फ़िलहाल मेरे पास ये पिंक, ऑरेंज और रेड वगैरह मैंने सब लगाए हैं, देखो वो लगते हैं नहीं लगते हैं। और ये नाग चंपा भी कितना सुंदर तरीके से यहाँ पे खिला हुआ है। अभी रात हो गई थी और दक्ष का मन था बाहर से कुछ लेके आने का, तो यहाँ पर मैं रेडी हो गई हूँ। मैंने कहा चलो फिर बाहर चलते हैं, कल से Navratri स्टार्ट है तो बाहर का खाना, नमकीन, बिस्किट सारी चीज़ें जो है ये सब बंद हो जाएंगी। तो रात में हम लोग निकल गए थे। रात में ना बाहर अच्छा ही लगता है और थोड़े दिनों बाद दिवाली होगी ना तो दिवाली का माहौल ही अच्छा लगता है, चारों तरफ लाइटिंग होती है, मुझे तो बहुत पसंद आता है। तो हम लोग पहुंच गए थे चाप वाला, जहाँ से सोया चाप, अ, मलाई सोया चाप दक्ष को खानी थी, तो वो पैक करा के हम लोग घर आके खाना पीना खा के सो गए थे। अभी हो गया है दूसरा दिन। सुबह उठ के नहा के दक्ष को ट्यूशन मैंने भेज दिया था मंदिर का, फिर से मैंने पोछा वगैरह सब कुछ करके भगवान जी नहला के यहाँ पर मैं करने लग गई थी दुर्गा माँ की आरती। जोत मैंने जला ली थी, दूसरी साइड मैंने दुर्गा माता की जो है ना प्रतिमा रखी हुई है। अब मैं प्रॉपर तरीके से सब कुछ दिखाती नहीं हूँ, वरना लोग ना नुक्स निकालने लग जाते हैं, इसलिए जैसा आपके मन में है, जैसे आपकी श्रद्धा है, उस हिसाब से, जैसे आपके भाव है उस तरीके से करिए, भगवान खुश हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी मैंने दिया जला दिया है, दूसरी जगह भी मैंने दिया जला दिया। आप लोगों को मेरा मंदिर कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। सभी के मंदिर सुंदर ही होते हैं, लेकिन आप लोग ज़रा सा कुछ कह देंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। यहाँ पर मैं एक साइड में दूध बॉईल कर रही थी और एक साइड में मैंने यहाँ पर चाय रखी हुई थी। काफ़ी देर हो गई थी क्योंकि मैंने आज से व्रत है तो अब मैं कुछ नहीं खाऊंगी, सिर्फ एक सुबह चाय पीऊँगी और कुछ भी नहीं खाऊंगी। और ये रहा मेरा लुक, मैंने अपना जो है ये गुजराती स्टाइल टाइप का सूट होता है ना, क्या कहते हैं इसको, चनिया चोली टाइप का, वो पहना है। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये, और मुझे ना ये डिस्काउंट में मिला था, साढ़े छः सौ सात सौ का मिला था। दुपट्टा भी है इसमें साथ में, ऑफ़र चल रहा था तब मिला था, अदरवाइज़ बहुत महंगा था। तो आप सभी लोगों को Navratri की फिर से हार्दिक शुभकामनाएं। यहाँ पर मेरी चाय बन गई थी, आराम से बैठ के मैं चाय पीऊँगी। अभी मैंने बेडशीट नहीं बिछाई है, थोड़ी देर बाद मैं जो ना इसमें बेडशीट बिछाऊंगी, अ, क्योंकि मैंने जो है ना त्योहारों वगैरह में मैं ऐसी करती हूँ कि बेडशीट चेंज कर देती हूँ, वो वाली जो पहले बिछाई थी वो सही नहीं रहती, बट उससे पहले मुझे करनी है अपनी अलमीरा की सफाई। तो इतना मैसअप हुआ है मेरी अलमीरा में, मैं आप लोगों को बता नहीं सकती हूँ। बहुत सारे कपड़े हैं, देखो आप लोग खुद देखो, मैं सारे के सारे कपड़े निकालूंगी। और पता है मैं पहले ऐसी नहीं थी, मैं ज़रा से कपड़े जो है ना ख़राब होते थे ना सबके सब मैं तुरंत सही करने लग जाती थी। अब ना मुझे महीने महीने बीत जाते हैं, पता नहीं क्यों मेरे अंदर से जागता ही नहीं। और अभी सर्दियों के कपड़े तो और ज़्यादा ख़राब होते हैं। और ये दो बास्केट है, इसमें से मैंने ना अभी देखो मैं इनको भी खाली करूँगी। अब मैं इसमें क्या करूँगी ना, सारे जो कपड़े हमारे यूज़ वाले नहीं हैं वो मैं कहीं डोनेट कर दूँगी। वो सारे कपड़े जो है ना मैं इसमें रखूँगी। दक्ष की न्यू न्यू शर्ट, ऐसे नहीं है कि फटे हुए कपड़े हैं, न्यू न्यू कपड़े हैं दक्ष के जो उसको छोटे हो गए, तो सारे के सारे छांट के मैं इस वाली बास्केट में रख दूंगी। और कई सारी टी शर्टें तो ऐसी हैं, देखो ये वाली टी शर्ट ना सही है, सब कुछ सही है, दक्ष को आती भी है, बट इसको ना ज़रा सा भी फिटिंग का हो जाए ना तो ये लड़का ना पहनता ही नहीं है, इसके साथ ये दिक्कत है। इसके new new H N M की टी शर्ट्स हैं, बहुत सारी टी शर्ट्स हैं जो ये नहीं पहन रहा है, तो मैंने सारी की सारी इस बास्केट में मैं एक साइड में रख दूंगी। मेरे भी कुछ टॉप है जो जिनके गले वगैरह ख़राब हो गए या कलर वो हो गया है, तो उनको भी ना मैं उसमें रख दूंगी। अभी मैंने दूसरी बास्केट भी खाली कर ली है।
उसमें मैं वाले कपड़े रखूँगी जो हम कभी कभी पहनते हैं, कुर्ते वगैरह हैं या सैंडो वगैरह होती है, जो भी अंडर गारमेंट्स होते हैं, वो सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दूँगी। स्टॉल वगैरह भी है मेरे काफ़ी सारे। तो मेरी स्पीड देख रहे हो आप लोग आप लोगों को मैं इतनी जल्दी दिखा रही हूँ, लेकिन मुझे सच में इसमें इतना टाइम लगा था ना बहुत ज़्यादा। और आप लोग ना मुझे कमेंट करके बताना कि किस किसके पूरे व्रत हैं और आप लोग नवरात्रों में क्या क्या करते हो। मुझे तो नवरात्रि के दिन बहुत अच्छे लगते हैं। और इस नवरात्रि में मैं घर में क्लीनिंग करने वाली हूँ अपनी सारी की सारे घर की। मतलब दिवाली आ रही है तो पर्दे वर्दे धोना, बाहर घास वास की जो सफ़ाई होती है, घास वगैरह उखाड़नी होती है, वो भी सब। अभी देखो बास्केट वाले तो मैंने रख दिए, अब मैं यहाँ पर तय कर रही हूँ पैंट्स वगैरह दक्ष की और मेरे लोअर वगैरह सारे के सारे। अभी मैं इतने अच्छे से रख रही हूँ और दक्ष को मैं बता रही हूँ कि तू ना अब कपड़े निकालेगा तो अच्छे से निकालना। इसके बाद मैं आराम से बैठ गई थी तय करने के लिए, मैंने बोला अब आराम से बैठ के करती हूँ, बहुत देर हो गई, बहुत देर से मैं ऐसे ही सारे कपड़े तय करने में लगी हुई हूँ, तो बैठ के आराम से करूँगी, उसके बाद फिर सारे एक साथ ही रखूँगी, अभी नहीं उठूँगी अब मैं बिस्तर से। थकान हो जाती है, एक तो व्रत का दिन है, व्रत का दिन तो खैर आज पहला ही है, लेकिन वो स्टार्टिंग से ही हो जाता है ना थोड़ा सा। अभी मुझे और भी घर के काम जो है ना वो भी करना है, खाना पीना बनाने का सारी चीज़ें मुझे करनी है। तो देखो मैंने सब कुछ तय वय कर दिया है, अब मैं इनको अलमीरा में लगा दूँगी। अभी भी ना ये बास्केट में इतने भर के कपड़े हो गए थे, इनमें जगह ही नहीं हो रही थी, मैंने ऑनलाइन मंगाई थी। तो यहाँ पर मैंने टी शर्ट्स, लोअर, पैंट्स, घर में पहनने वाले या थोड़ा सा ऐसे ही यहीं पर चौराहे वगैरह में जाने वाले जो भी कपड़े सारे रख दिए। कपड़े इतने सारे होते हैं फिर भी उसके बाद ऐसा लगता है कपड़े ही नहीं है, कपड़े ही नहीं है करके। तो आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाय।